आज हम बात करेंगे एटेट पोटल पर आप कौन से रेमेडीज और कौन कौन से रिचुल्स कर सकते हैं और अगर आपने पार्ट बान नहीं देखा तो आप जाके चेक आउट कर सकते हैं मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है उस पार्ट में मैंने आपको एक्स्प् कर सकते हैं इस पार्ट में हम डिसकर्स करेंगे कि आप कौन से रेमेडीज कर सकते हैं कौन से रिचुल्स कर सकते हैं तो अब हम बात कर लेते हैं कि एटेट पोटल पर आप ऐसा कौन सा रिचुल्स कर सकते हो मैनिफेस्टेशन के लिए और इसके लिए आपको चाहिए होगा 8 bay leaves, 8 तेज़ पत्ते, 8 clothes, 8 long, ये long फूल वाले होने चाहिए, तूटे वाले ना हो, इसका आप ध्यान रखेंगे और आपकी जो सबसे important wish है, आप उसको mind में रखेंगे और 8 bay leaves पे आप one by one वो wish लिख देंगे ठीक है, 8 leaves होंगे, अपनी wish आपने 8 के 8 पत्तों पे लिखनी है, green color के पेंज से अब आपने क्या करना है, आपने अपने wish को mind में रखना है और bay leaf को अपने हाथों में, एक bay leaf को अपने हाथों में पकरना है, अपने हाथों की बीचों बीच और अपनी wish को बोलना है, जोर से बोलना है, और उसके बाद उस पत्ते पे blow कर देना है, फूप मार देनी है इसी तरह आप जो 8 के 8 पत्ते हैं, 8 के 8 beliefs हैं, उन पे आप इसी तरह से wish बोल के blow करेंगे इसी तरह जो 8 clothes हैं, आपने एके करके clothes को अपने हाथों में लेना है, और उसके अपना अपनी फूक मारनी है, blow करना है जब यह सब कुछ हो जाएगा, तो आपने एक कपूर लेना है, एक कैंफर लेना है, और यह सब कुछ बढ़न कर देना है जब यह सब कुछ burn हो जाएगा जो उसकी ashes हैं उसके अंदर आप डालेंगे थोड़ा सा cinnamon powder जो दालचीनी powder होता है और थोड़ा सा जाइफल powder nutmeg powder इन सब को आप mix कर लीजएगा और यह सारा जो mixture है यह आप अपने wallet में रखेंगे पैसों के बीचों बीच ठीक है और एक intention डालेंगे that you are attracting money, abundance, prosperity, whatever your wishes यह ritual बहुत जादा powerful है और बहुत magically काम करता है और 8-8 portal पे अगर आप यह करते हो तो manifestations आपकी ज़रूर होंगी अब हम बात कर लेते हैं एक ऐसी वेदिक remedy के बारे में जो आप ज़रूर करिएगा जैसे कि आप जानते हो यह सावन का महीना है सावन का मन्त है तो सावन के मन्त में Monday और Thursday को बहुत जादा auspicious माना गया है बहुत जादा importance दी गई है अगर आप money attract करना चाहते हो abundance, prosperity, wealth attract करना चाहते हो happiness attract करना चाहते हो तो यह days बहुत अच्छे है Monday और Thursday उन चीज़ों को attract करने के लिए और जैसे कि Thursday को यह portal पढ़ रहा है तो इसकी जो energy है बहुत जादा powerful हो जाती है अगर आप अपनी life में problems दूर करना चाहते हो money, abundance, prosperity, happiness attract करना चाहते हो तो आपको यह remedies करनी होगी और अगर आप eight quarter पर यह remedies करते हो तो इसका 101% आपको result मिलेगा आपको क्या करना है आपको सुबह उटना है Thursday को नहाध होकर अपने forehead पे पीले चंदन का तीलक लगाना है मैनिफेस्ट करना चाहते हो वो मैनिफेस्ट हो जाए ठीक है उसके बाद आप क्या करेंगे शाम को संसेट से पहले मंदिर जाएंगे और शिवलिंग पे आपको क्या चुड़ाना है जो females है वो करेंगी एक बिल पत्र लेंगी उस पे आपने पीले चंदन का तीलक करना है औ जो भी आपकी विष्ट है जो भी आप मैनिफेस्ट करना चाहते हो वो विष्ट माइन में बोल देनी है राइट जो मेल्स है वो सिंपली शिवलिंग पे येलो चंदन का तीलक कर सकते हैं ठीक है और अपनी विष्ट बोल सकते हैं उसके बाद आपको बेसन के लड़ू करते हैं प्लीज मिस ना करें तो आपानी ते लिए रात को सोने से पहले चांट करेंगे शिवश वर्ट है बोल ने जबना यह आप टेक्निक करेंगे आप उस दिन करते हो एट को करते हो तो ट्रस्ट मी 101 परसंट आपको रिजल्ट मिलेगा राइट तो अब तक के लिए इतना ही मिलती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए कोमेंट कीजिए और अगर आपने चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चानल को सब्सक्राइब भी कर लिजिए मिलती हूं नेक्स वीडियो में तब तक लिए टेक क्यों बाइ